Hello friends, welcome to polytechnic Pathshala. हम लोग Applied_Mathematics_3rd को आगे बढ़ाते हैं, ठीक है। और हमने अभी तक क्या देखा था, Partial Differentiation, और उसमें हायर ऑर्डर पार्शियल डेरिवेटिव्स हमने देख लिया है ना। मतलब डेल यू डेल एक्स से क्या मतलब है हमारा, अगर यू जो है आपका फंक्शन है, अगर u, u is a function of x comma y, x and y मानी एक्स और वाई का फंक्शन है, तो डेल यू डेल एक्स से क्या मतलब है, डेल यू डेल वाई से क्या मतलब है, हमने देख लिया। Del two u, del two u del x two से क्या मतलब है, del two u del y two से क्या मतलब है, ये हमने देख लिया। और del u del x del y से क्या मतलब है, del u del y del x से क्या मतलब है, ठीक है, सॉरी, ठीक है, इन सबसे क्या मतलब है हम देख चुके हैं, ठीक है। अब आगे कुछ चीजें और हमको पढ़नी है। सबसे पहले हमको पढ़ना है होमोजेनियस फंक्शन, हिंदी में बोलते हैं समघाती फलन या समघात फलन भी बोलते हैं। तो होमोजेनियस फंक्शन समघात फलन से मतलब क्या है हमारा, तो अगर कोई एक्सप्रेशन दिया है, एक्सप्रेशन का मतलब वो इक्वेशन नहीं है, एक्सप्रेशन, और एक्स वाई में अगर कोई एक्सप्रेशन एक्स वाई में दिया हुआ है और आप उसको ऐसे x to the power n and some function of y by x अगर आप उसको लिख पा रहे हैं, तो इसका मतलब ये हो गया कि वो जो एक्सप्रेशन है, ठीक है, वो जो एक्सप्रेशन है इस उसको अगर किसी मतलब वैल्यू के डिपेंडेंट वैल्यू के बराबर मान लेंगे, जैसे z बराबर उसको मान लीजिए या u बराबर मान लीजिए, तो उसको बोला जाता है। ऐसे अगर एक्सप्रेस कर पाए किसी भी एक्सप्रेशन को, ध्यान से समझिए, एक्स वाई में जो कोई एक्सप्रेशन होगा, एक्सप्रेशन का मतलब व्यंजक, ठीक है, तो कोई व्यंजक है और उसको x के power n f some function of y by x के फॉर्म में अगर आप उसको लिख पा रहे हैं तो वो जो आ, एक्सप्रेशन होगा वो क्या कहलाएगा, फंक्शन ऑफ होमोजीनियस फंक्शन कहलाएगा ऑफ ऑर्डर एन। ये क्या है, ऑर्डर है, ये एन जो होता है ऑर्डर कहलाता है इस फंक्शन का, ठीक है, ऑर्डर है, एन जो है क्या है, ऑर्डर है, और साथ ही साथ हिंदी में इसको बोलते हैं घात, ठीक है। एन घात का या एन ऑर्डर का क्या है, ये समघात फलन है, ठीक है, यानी कि होमोजेनियस फंक्शन है, ठीक। अगर कोई फंक्शन दिया जैसे आपको नहीं दिख पा रहा है, आप नहीं कर पा रहे हैं, तो आप ऐसे कर सकते हैं कि अगर कोई फंक्शन एक्स कॉमा वाई है, अगर कोई if a function is given f x y, then you can put, then you can put टी एक्स टी वाई, अगर आप x और y के जगह पर उसी फंक्शन में x और y के जगह पर टी एक्स टी वाई रखते हैं और आप क्या कर सकते हैं, अगर आप उसको सॉल्व करके t to the power n और फिर से function of x y, original function of x y लिख पाते हैं, तो फिर से आप कहेंगे कि ये क्या है, एक समघात फलन है, ठीक है, यानी होमोजीनियस फंक्शन है ऑफ ऑर्डर एन, यानी घात एन का क्या है, ये होमोजीनियस फंक्शन है। अब इतनी सब बातें डेफिनेशन से मतलब क्या है, हम लोग को, जब तक एग्जाम्पल नहीं देखेंगे नहीं समझ में आएगा, ठीक है। तो हम लोग क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन लेते हैं, फिर जो है आपको दिखाते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन दिया हुआ है, आ, या फिर मैं एक कोई लेके एक एक एक, एक एग्जाम्पल मैं लेता हूँ, ठीक है, एक एग्जाम्पल मैं लेता हूँ। दिया है f x y is equal to a naught x to the power n plus a n minus one x to the power n minus one y plus a n minus two x to the power n minus two y square और लास्ट में क्या हो जाएगा, a n y to the power n, है ना। अगर इस पूरे में अगर हम x के पावर n कॉमन ले लें तो क्या मिलता है आपको, यहाँ पे क्या मिलेगा, ए नॉट ज़ीरो, ठीक है, यहाँ पे क्या मिलेगा, a n minus one y by x मिलेगा, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं, x के पावर एन कॉमन, यानी कि यहाँ पर क्या x पावर एन से डिवाइड करेंगे, x के पावर एन से डिवाइड करेंगे तो ऊपर एक घात कम है, नीचे एक घात ज़्यादा है, तो नीचे क्या हो जाएगा, एक घात बच जाएगा और y है ही, ठीक है। इसी तरह से यहाँ पे ए एन माइनस टू, यहाँ पे क्या कर रहे हैं हम x के पावर एन से डिवाइड कर रहे हैं, ऊपर दो घात कम है तो नीचे क्या बचेगा, दो घात बच जाएगा x पर और y पर दो घात है ही। तो इस तरह से आप इस एक्सप्रेशन को, और यहाँ पे क्या हो जाएगा y बाई एक्स के पावर, इस तरह से आप देख रहे हैं इस एक्सप्रेशन को आप ऐसे लिख पा रहे हैं, इस पूरे इस राइट हैंड साइड में जो एक्सप्रेशन है इसको आप ऐसे लिख पा रहे हैं कि जहां भी y या x है वहां पे सीधे एक साथ वो कम कंबाइंड फॉर्म में आ रहे हैं। Y और x क्या हो रहे हैं, सब हमेशा y बाई x, या कभी कभी हो सकता है x बाई y, y भी आए, उससे मतलब नहीं, क्योंकि x बाई y को आप क्या कर सकते हैं, one upon y by x तो लिख ही सकते हैं ना। तो यानी कि क्या कर रहे हैं कि हर जगह जहां भी आ रहा है वेरिएबल, वेरिएबल सीधे क्या आ रहा है, y बाई एक्स के फॉर्म में आ रहा है। इसका मतलब आप इसको एक वेरिएबल मान सकते हैं ना, मतलब एक वैल्यू मान सकते हैं ऐसे, ठीक है। तो इस तरह से अगर देखा जाए तो ये क्या है, x के power n and some function of y by x है, और इसको आपने एफ एक्स वाई को ऐसे रिप्रेजेंट कर दिया।
तो इस फलन एफ एक्स वाई को हम बोलते हैं कि समघात फलन, यानी ऊपर जो लिखा हुआ है ये पूरा, ये क्या है, समघात फलन है, ठीक है, यानी कि होमोजीनियस फंक्शन है। तो ऐसे ही क्वेश्चंस में हम करें, करेंगे, ठीक है, कुछ चीजें कॉमन वगैरह लेके, और जो भी टर्म होंगे, जो भी टर्म होंगे, देखिए यहाँ पे नहीं है तो कोई बात नहीं, y बाई एक्स के घात जीरो हो सकता है ना, हम मान सकते हैं, वो मान सकते हैं, क्योंकि y बाई एक्स के घात जीरो मतलब एक होगा, उससे कोई दिक्कत नहीं है, यानी कांस्टेंट टर्म हो सकते हैं, कोई दिक्कत तो नहीं है, उससे दिक्कत नहीं है। लेकिन जहां भी y और x है यानी वेरिएबल है, वहां y बाई एक्स आना चाहिए, ठीक है। कोई भी टर्म अगर y x में हो रहा है तो वहां y बाई एक्स आना चाहिए, तभी आप बोलेंगे कि वो होमोजीनियस फंक्शन है, यानी समघात फलन है, ठीक है। और जो ये x की पावर n जो निकलेगा बाहर, ठीक है ना, यही n क्या कहलाता है, उसका घात कहलाता है या ऑर्डर बोलते हैं इंग्लिश में, ठीक है। तब अब क्वेश्चन हम लोग लिखेंगे, कुछ क्वेश्चन लेंगे और फिर करेंगे, तब जाके आपको ज़्यादा क्लियर होगा। हाँ, क्वेश्चन करने से पहले हमको एक चीज़ पढ़ना पड़ेगा, वो है हमारा Euler's theorem for homogeneous function, यानी समघात फलन के लिए आयलर का प्रयोग प्रमेय। इससे हमारा क्या मतलब है, देखिए अगर कोई फंक्शन बोल रहे हैं, यदि u is equal to function of x y क्या है, एक समघात यानी कि होमोजीनियस फंक्शन है। यहाँ पे ये श्योर है कि ये जो फंक्शन है वो होमोजीनियस फंक्शन है, तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं u del u del x plus v del v del u del y, sorry u तो है नहीं यहाँ पे, एक्स वाई होगा, ठीक है, x del u del x plus y del u del y is equal to n u के बराबर होगा। यहाँ पे बोल देंगे ऑफ ऑर्डर एन, ये भी ध्यान रहे, ऑर्डर अगर उसका पता है हमारा ऑर्डर एन। तो अगर कोई फलन, ठीक है, समघात फलन है एन घात का यानी एंथ ऑर्डर का, तो हम वहां पे क्या सीधे सीधे डायरेक्टली कह सकते हैं अकॉर्डिंग टू आयलर्स थ्योरम कि x del u del x plus y del u del y is equal to n u, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, ये पूरा वैल्यू एन यू के बराबर होगा। एन जहां पर क्या है, एन आपका आ, घात है, ठीक है, जो फलन है उसका घात है, और बगल में उसके क्या लिखा गया, फलन लिखा गया। तो ऐसे बहुत सारे सवाल आप हल किए हैं पीछे जहाँ पे ये मिल रहा था आपको x del u del x और plus y del u del y जब आप निकाल रहे थे तो एन टाइम्स फिर से वही फलन मिल जा रहा था। यानी समझिए वो जो फलन हम कर रहे थे जिसका डिफरेंशिएशन, ठीक है, वही क्या है, एन घात में क्या है, वही उस एन घात में जो भी होगा टू यू आ रहा होगा तो दो घात का वो समघाती फलन रहा होगा, ठीक है। उसी तरह से जैसे उसको हम डिफरेंशिएट करके ला रहे थे उसी तरह से आप इसको, इस थ्योरम को, प्रमेय को प्रूव भी कर सकते हैं, ठीक है। तो आपकी किताबों में प्रूफ भी दिया होगा तो प्रूव कर सकते हैं, हालांकि उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो फिर हम अब, अब इसमें जो है इसका यूज करके, ठीक है, इसका यूज करके सवालों को हल करेंगे। इस थ्योरम पे सवाल दिए है एक्चुअली में, होमोजीनियस फंक्शन तो आपके समझने के लिए था, मेनली आपके लिए जो इंपॉर्टेंस है किसका है, आयलर्स थ्योरम का, ठीक है। तो इसको आप लोग याद रखेंगे, x del u del x plus y del u del y is equal to N u, जहाँ पे क्या है आपको पता है, यू जो है एक्स वाई का फंक्शन है, फलन है, एन क्या है, ये जो फंक्शन है वो समघात फलन है यानी होमोजीनियस फंक्शन है और उसका ऑर्डर एन है, ठीक है। चलिए अब सवालों को लेते हैं हम लोग और हल करते हैं। अब जो हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं, यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया आपके सामने, कह रहा है यदि u is equal to log x square plus y square upon x plus y, तो सिद्ध करो कि x del u del x plus y del u del y is equal to one. अब क्या है कि क्वेश्चन में आपको साफ साफ तो लिखा नहीं होगा कि ये आयलर थ्योरम पर है, आयलर्स थ्योरम का प्रयोग करिए ऐसा वैसा। तो जब भी आपको ये दिखे, ये दिखे x del u del x plus y del u del y, या यहाँ पे एफ भी हो सकता है, यहाँ पे जेड भी हो सकता है, ठीक है, ये कोई जरूरी नहीं है कि यू ही रहे, ठीक है, जेड भी हो सकता है, एफ भी हो सकता है, लेकिन ऐसे रहे कि एक्स यहाँ पे, एक्स यहाँ पे, वाई यहाँ पे, वाई यहाँ पे। तो सबसे पहले आप क्या करिए, चेक करिए क्या फलन समघाती हो सकता है, क्या होमोजीनियस फलन हो सकता है। फलन अगर होमोजीनियस हो सकता है तो काम हमारा बन जाएगा, और अधिकतर केसेज में फलन होमोजीनियस ही रहेगा। तो सबसे पहले हम लोग फलन पे आएंगे, u is equal to log x square plus y square upon x plus y, ये आपका फंक्शन है। अब क्या होता है, इस पर एक्चुअली में बेस ई होता है, ठीक है। तो आप इसको कैसे लिख सकते हैं, आप लोग पढ़े हैं कि लॉग अगर दो के घात तीन बराबर आठ हो तो आप लिख सकते हैं log eight base two is equal to three. तो बिल्कुल इसका उल्टा ऐसे तो लिख सकते हैं, यानी बेस क्या होगा, यहाँ पे ई होगा और पावर क्या होगा, पावर क्या होगा, या ध्यान देंगे पावर ये होता है, ठीक है, पावर ये वाला तो ये होता है, यानी हम कह सकते हैं e to the power u is equal to x square plus y square upon x plus y. उससे मैच कराइए, देखिए ऐसे ही लिखा गया, ठीक है, कोई अलग चीज नहीं किया गया यहाँ पे।
अब देखिए यहाँ पे, अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे e to the power u को कोई एक आ, मान लेते हैं फंक्शन टाइप, मान लेते हैं z है, e to the power u क्या है, z है, ठीक है। और इसको क्या कर लेते हैं, इसको हम लोग इसमें से y स्क्वायर ऊपर, सॉरी एक्स स्क्वायर कॉमन कर लेते हैं, एक्स स्क्वायर कॉमन कर लेंगे तो one plus y by x का स्क्वायर हो जाएगा, कोई दिक्कत है नहीं इसमें, या आराम से हो जाएगा। और नीचे x कॉमन कर लें तो one plus y by x हो गया, है ना। अब जहां भी आप y और x देख रहे हैं वो दोनों एक साथ हैं और y बाई एक्स फॉर्म में है, इसका मतलब क्या हो गया, ये समघाती फलन हो गया, ठीक है। और z इज इक्वल टू यहाँ पे क्या है, x से एक घात कट जाएगा तो x केवल बचेगा, यानी x के पावर क्या है, वन है, यानी इसका घात जो है वन है, और ऊपर है one plus y by x का whole square divided by one one y by x. यहाँ से हम कहेंगे, कह सकते हैं z x तथा y में एक घात का यानी एक ऑर्डर का समघाती यानी कि होमोजीनियस फलन है। तो इसलिए आयलर के प्रमेय से, आयलर्स थ्योरम, ठीक है, फ्रॉम आयलर्स थ्योरम हम क्या बोल सकते हैं, हम ये बोल सकते हैं कि u sorry x del z del x plus y del z del y sorry del z del y is equal to, घात कितना है, एक घात है, तो वन इंटू जेड। लेकिन अभी हमारा u में था, ये तो हमारा z में मिला, लेकिन हमको क्वेश्चन सॉल्व करना है u में, तो फिर इसके लिए क्या करेंगे, हम जान रहे हैं, लेकिन या परंतु z is equal to e to the power u हमने माना है, तो यहाँ से Del z del x अगर हम निकालने जाएंगे तो क्या होगा, e to the power u का e to the power u होगा और डेल यू डेल एक्स हो जाएगा, है ना। सिंपल सी बात है। अगर हम डेल जेड डेल एक्स निकाल रहे हैं तो e to the power x का e to the power x हो जाएगा और e e to the power u का ये हो जाएगा। और साथ ही साथ आ, डेल जेड डेल वाई जो होगा हो जाएगा e to the power u del u del y, है ना। अब यहाँ पे क्या कर देंगे, इसमें रख देंगे। अब क्या करेंगे हम लोग, इस इन दो वैल्यूज को लाके ऊपर वाले में रख देंगे। अब क्या करेंगे, आ, x del z del x की जगह पर e to the power u del u del x plus यहाँ पे y del z del y के जगह पर क्या कर देंगे, e to the power u del u del y कर देंगे। और यहाँ पे z के जगह पर क्या रख देंगे, e to the power u। अब u e to the power u देखिए सभी टर्म में है, राइट हैंड साइड में भी है और लेफ्ट हैंड साइड में जो दो टर्म है उनमें भी है, यानी पूरे समीकरण में हम क्या कर सकते हैं, e to the power u से भाग कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बच जाएगा, x del u del x plus y del u del y is equal to one, क्योंकि e to the power u से भाग करना, ठीक है। और ये हमको प्रूव करना था, ये हमारा प्रूफ, इसी को प्रूव करना था, ठीक है, इसी को सिद्ध करना था। कोई दिक्कत है नहीं, ठीक है। अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल ये रख रहा है u is equal to tan inverse something, तो सिद्ध करिए कि इतना बराबर इतना, ठीक है। अब यहाँ भी x del u del x y del u del y है, तो हम वही प्रोसीजर फॉलो करेंगे। लेकिन क्या यहाँ पे आप निकाल सकते हैं, क्या यहाँ पे डायरेक्टली आप कह सकते हैं कि नहीं समघाती फलन होगा? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ये टेन इनवर्स के अंदर है, यानी पूरा एंगल है, वो x के पावर n बाहर नहीं आ रहा है पूरे फंक्शन के, आ ही नहीं पाएगा क्योंकि वो इनवर्स के अंदर है। तो हम ये लेकिन एक काम कर सकते हैं, टेन को हम इधर भेज दें, तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं tan u is equal to x cube plus y cube upon में x प्लस। अब यहाँ पे आप कह सकते हैं ना, यहाँ पे इसको आप z मान लीजिए फिर से, तो यहाँ पे आपको कह सकते हैं x cube plus y cube over x plus y. तो इसको क्या करिए, अगर ऊपर से एक्स क्यूब कॉमन करिए तो होगा one plus y by x के पावर थ्री और नीचे क्या हो जाएगा, x कॉमन करिए तो one plus y by x, ठीक है। यहाँ पे कट जाएगा तो दो घात बचेगा, यानी x square one plus y by x के पावर थ्री और यहाँ पे हो जाएगा वाई बाई एक्स, ठीक है। तो इस तरह से क्या हो गया, ये पूरी तरह से दो घात का क्या हो गया, समघात फलन हो गया, ठीक है। तो यहाँ से हम कहेंगे z x तथा y में दो घात का समघाती फलन यानी होमोजीनियस फंक्शन है, ठीक है। तो अगर ऐसा है तो फिर क्या करेंगे हम, फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिख सकते हैं तब आयलर के प्रमेय से, आयलर के प्रमेय से, तो आयलर के प्रमेय से क्या हो जाएगा, x del u del x plus y del u del y is equal to दो घात का है ना तो टू जेड, सॉरी यहाँ पे जेड होना चाहिए ना, यहाँ पे क्या होना चाहिए, जेड होना चाहिए, x del z del x y del z del y is equal to two z, ठीक है। परंतु लेकिन लेकिन z तो हमारा था नहीं, z को तो हमने माना है टेन यू, टेन यू को हमने z माना है, तो सबसे पहले हमको क्या करना होगा, यहाँ से डेल यू डेल एक्स निकालना होगा। तो डिफरेंशिएट यहाँ से करेंगे, जब डेल जेड डेल एक्स निकालेंगे आप तो क्या मिलेगा, टेन यू का क्या होगा, सेक स्क्वायर यू, ठीक है। टेन टेन एक्स का अवकलन क्या होता है, सेक स्क्वायर एक्स होता है, तो वही हो गया सेक स्क्वायर यू और फिर क्या हो गया del u del x. Similarly similarly del z del y क्या होगा, sec square u del u del y, ठीक है। अब यहाँ पे फिर से पुट कर देंगे, अब समीकरण से, अब समीकरण में हम क्या कर देंगे, जो ऊपर में है इन दोनों को रख देंगे, x sec square u del u del x plus y sec square u del u del y is equal to right hand side में टू जेड, जेड हमारा क्या है टेन यू के बराबर है, रख दिया हमने। अब सेक स्क्वायर यू से क्या कर देते हैं, आ, भाग दे देते हैं पूरे समीकरण में, तो x del u del x left hand side में बच जाएगा और plus y del u del y बच जाएगा, और जैसे ही भाग दिया तो यहाँ पे two tan u upon sec square u, ठीक है। अब इसको क्या कर सकते हैं आप, इसको थोड़ा सा इसमें करामात करके आप इसको चेंज कर सकते हैं, क्योंकि हमको दिखाना कुछ और है, ये नहीं दिखाना।
ठीक है। तो यहाँ पे आप ये करामात करेंगे sine u upon cos u, ठीक है। टेन यू को आप क्या लिखेंगे, sine u upon cos u, और सेक स्क्वायर यू क्या होता है, one upon sec square u क्या होगा, कॉस स्क्वायर यू होगा कि नहीं। यहाँ से ये कट जाएगा, two sine u cos u क्या हो जाएगा, two sine x cos x क्या होता है, साइन टू एक्स तो होता है, तो साइन टू यू हो जाएगा यहाँ से। तो हमारा यही प्रूव करना था, हमारा प्रूव हो गया, ठीक है। तो ऐसे ही आप लगाएंगे सवालों को, ठीक है, आयलर्स थ्योरम पर, होमोजीनियस फंक्शन और आयलर्स थ्योरम पर ऐसे सवालों को आप लगाएंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट सवाल पे आते हैं, अगले सवाल पे आते हैं। कह रहा है u is equal to sine inverse, similar वही कॉन्सेप्ट है, आप लगाएंगे तो देखिए क्या आएगा एक्चुअली में, जब फाइनल में आएगा तो इधर लेफ्ट हैंड साइड में दोनों टर्म में क्या आएगा, देखिए वही सेम प्रोसीजर आएगा, हम फाइनल वाला स्टेज बता रहे हैं। तो फाइनल में क्या आएगा, यहाँ पे एक घात का फलन है, जैसा कि दिखने से, दिखने से पता चल रहा है, यहाँ से एक घात का फलन बनेगा तो वन इंटू साइन यू बनेगा, ठीक है। यहाँ पे क्या बनेगा, साइन यू, और लेफ्ट में क्या आएगा, कॉस यू आएगा, क्योंकि साइन एक्स का साइन, साइन एक्स का अवकलन क्या होता है, कॉस, दोनों में कॉस आएगा लेफ्ट हैंड साइड में, साइन में क्या कर देंगे, कॉस से आप डिवाइड कर देंगे, आ जाएगा आपका tan u right hand side में, देखिए यहाँ पे है भी, ठीक है। तो आप करेंगे तो आ जाएगा, ठीक है, पिछले क्वेश्चन जैसा ही बिल्कुल है, कुछ भी डिफरेंस नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए इसमें सारे क्वेश्चन का प्रोसीजर वही है, ठीक है, सिंपल वही। अब इसमें आते कह रहा है कि एक लंबा सा क्वेश्चन दे दिया है, थोड़ा सा लंबा, कह रहा है यदि z बराबर x तथा y में n घात का समघाती फलन हो तो सिद्ध कीजिए ये बराबर ये बराबर इतना, ये बराबर इतना, ये बराबर इतना। यानी कह रहा है पहले ही z x तथा y में z n घात का क्या है, समघाती फलन है। अगर x अगर z x तथा y में n घात का समघाती फलन होगा तो हम कह सकते हैं आयलर के प्रमेय से, तो हम बोल सकते हैं आयलर के प्रमेय से, क्योंकि ये पहले ही हमको दे दिया गया है तो हम वहां पे आयलर का प्रमेय लगा सकते हैं। X del z del x plus y del z del y is equal to N z, ठीक है। लेकिन केवल हमारा इतने से काम नहीं है, यहाँ पे क्या किया जा रहा है एक्चुअली में हायर ऑर्डर डेरिवेटिव्स निकाला जा रहा है। तो पहले सवाल में देखें तो पहले सवाल में आ, यहाँ पे del two z del x square आ रहा है, तो फिर हम वो कॉन्सेप्ट लगाते हैं, या मतलब कॉन्सेप्ट वो लगाने का मतलब हम इसको क्या कर देते हैं, पार्शियली डिफरेंशिएट करते हैं एक्स के रिस्पेक्ट में। तो इसको मान लेते हैं समीकरण एक, तो बोल देंगे यहाँ पे समीकरण एक, ठीक है, तो करते हैं। तो यहाँ पे देखिए दो फंक्शन का एक्चुअली में क्या है, यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन है, कोई कांस्टेंट नहीं है यहाँ पे, कोई भी चीज यहाँ पे कांस्टेंट नहीं है आपके लिए, ठीक है। तो हम क्या लगाएंगे, फर्स्ट फंक्शन इंटू सेकेंड का डिफरेंशिएशन। तो फर्स्ट फंक्शन सेकेंड का डिफरेंशिएशन क्या होगा, del square del two z del x square del x two, ठीक है, ऐसे बोला जाता है लेकिन आप बोल सकते हैं। तो फर्स्ट इंटू सेकेंड का डिफरेंशिएशन प्लस सेकेंड यानी del z del x into first का, फर्स्ट क्या हो गया वन हो गया एक्स का, क्योंकि हम एक्स के ही रिस्पेक्ट में कर रहे हैं। अब यहाँ पे आते हैं तो फिर प्लस वाई तो यहाँ पे कांस्टेंट लिया जाएगा, ठीक है, तो वाई कांस्टेंट होगा, लेकिन z अभी भी देखिए कोई हम अभी श्योरिटी से थोड़ी कर रहे हैं कि ये x का फंक्शन नहीं होगा, ठीक है, तो अभी भी हम मानेंगे कि z जो होगा, जो x का फंक्शन होगा, केवल y का फंक्शन नहीं होगा। डेल z del y की बात करें, सॉरी, पूरा जो ये वैल्यू आएगा डेल z del y वो x उसमें हो सकता है, ठीक है, तो हम श्योरिटी से नहीं कर सकते, इसीलिए इसको तो हम बोल देंगे कि y जो है x से डिपेंडेंट डिपेंड बाहर है, तो इसको कांस्टेंट बोल दिया और इसको डिफरेंस डिफरेंशिएट कर दिया, तो del two z upon del x del y कर दिया, है ना, इज इक्वल टू यहाँ पे क्या किया, n del z del x कर दिया, क्योंकि एन कांस्टेंट था। यहाँ से क्या हमको मिला, सिंपल मिल गया, पहला तो मिल ही गया लग रहा है, तो यहाँ पे ये रख देते हैं ये, और ये टर्म भी था plus y del square z upon del x del y is equal to, ये वाला टर्म उधर भेज देते हैं, n del z del x है और यहाँ से एक टर्म आ गया माइनस में डेल जेड डेल एक्स, यानी यहाँ पे del z del x common कर लें अगर यहाँ पे, तो एन माइनस वन आ जाएगा। और बिल्कुल हमको यही प्रूव करना है। ये आ गया राइट हैंड साइड में और लेफ्ट हैंड साइड में देख था पहला, तो पहला में देखिए, पहले में यही तो था x del del two del del two z upon del x two z del x two plus y del two z upon del x del y, ठीक है, n minus one del z. अब अगले सवाल के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, y के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे। तो जैसे ही y के रिस्पेक्ट में आप डिफरेंशिएट करेंगे आपको ये मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज ध्यान देने वाली बात है, ठीक है, कि आ, यहाँ पे ये जो आ, दो चीजें आएंगी, क्योंकि जब इसमें आप डिफरेंशिएट करेंगे, चलिए हम सवाल को बताते हैं फिर उसी में होगा, ठीक है। उसी पहले फलन को ही, पहला फलन जो कि हमारा था u del z del x plus पहला समीकरण del z del y is equal to n z, इसको हम y के रिस्पेक्ट में करते हैं, ठीक है, y के रिस्पेक्ट में, तो हम लिख नहीं रहे हैं, आप लिख लेंगे, सॉरी यहाँ पे x होगा, तो y के रिस्पेक्ट में करेंगे तो यहाँ पे x कांस्टेंट लेंगे, ठीक है, और डेल टू जेड, अब यहाँ पे डेल एक्स आना चाहिए पहले और डेल वाई बाद में, है ना, मतलब यहाँ पे डेल वाई यहाँ पे होना चाहिए और यहाँ पे डेल एक्स, क्योंकि पहले से ही डेल एक्स। लेकिन देखिए क्वेश्चन में क्या कर रहा है, डेल एक्स डेल वाई कर दे रहा है। तो यहाँ पे ये चीज है ना कि ये चीज माना जा रहा है कि जेड जो है ना फंक्शन वो कॉन्टिन्यूअस है, ठीक है। तो कॉन्टिन्यूअस और डिफरेंशिएबल दो चीजें होती हैं, अगर होता है तो जो है ये दो, दोनों टर्म बराबर होते हैं, ठीक है। ये दोनों टर्म क्या होते हैं, बराबर होते हैं। दोनों टर्म कहने का मतलब del two z upon del x del y हमेशा नहीं होता है, कोई जरूरी नहीं हमेशा हो, ठीक है। और del y del x means पहले वाई के रिस्पेक्ट में करिए फिर एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, बराबर है। अगर पहले एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं फिर वाई के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये छिपा हुआ है, कहीं बोला नहीं है यहाँ पे, लेकिन इसको बोलना चाहिए, ठीक है। ये तभी हो सकता है जब कुछ स्पेसिफिक रूल्स फॉलो होते हैं तभी, ठीक है। लेकिन हम यहाँ पे ले लेते हैं, ठीक है। यानी कि देखिए हर जगह मत ये यूज करिएगा इस क्वेश्चन के लिए बस, क्योंकि ये प्रूव करना है और बिना उसके प्रूव नहीं हो सकता। तो आप क्या बोल देंगे कि ठीक है ये y के रिस्पेक्ट में हम कर रहे हैं, लेकिन डेल एक्स को पहले भी लिख सकते हैं, डेल वाई को बाद में भी, क्योंकि ऐसा है कि दोनों जो है बराबर हैं, ठीक है, इस वजह से। और यहाँ पे फिर क्या हो जाएगा, फिर वही चीज लगेगा, फर्स्ट फंक्शन दूसरे का डिफरेंशिएशन वाला चीज। तो फिर आप जब लगाएंगे तो इधर क्या बचेगा, चलिए लगा ही देते हैं, फर्स्ट दूसरे का डिफरेंशिएशन प्लस सेकेंड यानी डेल जेड डेल वाई, और पहले का डिफरेंशिएशन वाई का क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, और n del z del y, ठीक है। तो फिर यही चीज़ है, इसको इधर ले जाएंगे आप, सॉरी यहाँ से आपको दिख ही रहा है, ये लेफ्ट हैंड साइड मिल गया दूसरे वाले का, इसको इधर ले जाएंगे तो एन माइनस वन हो जाएगा, कॉमन हो जाएगा डेल जेड डेल वाई, ठीक है, ऊपर वाले के जैसे, ठीक। अब क्या कर देते हैं, ये यहाँ पे हमको मिल गया x del x del y is equal to इतना। अब देखिए तीसरे में हमको फाइंड आउट क्या करना है, तीसरे में हमारा इसमें एक्स स्क्वायर है, किसमें किसमें एक्स स्क्वायर है, del two z del x square में, और देखिए इसमें वाई स्क्वायर है, तो इसका मतलब पहले में एक्स का गुणा किया जा रहा है, दूसरे में वाई का गुणा किया जा रहा है। अभी देखिए, ठीक है, तो आ, इसको हम आ, पहला नहीं, इसको दूसरा मान लेते हैं, दूसरा मान लेते हैं दूसरे में, ठीक है। इसको हम क्या मान लेते हैं, इसको हम दूसरा समीकरण मान लेते हैं, और इसको हम मान लेते हैं नीचे वाले को तीसरा हम मान लेते हैं। तो क्या हम क्या कर रहे हैं, दो में x का तथा समीकरण तीन में y का गुणा करके जोड़ने पर, यानी दोनों समीकरणों को x y का गुणा करके जोड़ रहे हैं। तो ऊपर वाले में x का गुणा करेंगे तो x square del two z del x two होगा, और प्लस क्या था, y था, केवल y था, ठीक है ना। लेकिन अब जब आप x का गुणा कर लेंगे तो एक्स वाई हो जाएगा, और del two z upon del x del y, ये था, या फिर डेल वाई डेल एक्स जो भी कर लीजिए, ठीक है, यही था, ठीक है। इज इक्वल टू एक्स का गुणा है ना, तो आपका क्या x हो जाएगा n minus one del z del x, है ना। इसके बाद दूसरा वाला लिखते हैं और फिर जोड़ेंगे, ठीक है, फिर जोड़ेंगे। तो दूसरे वाले में जब y का गुणा करेंगे तो यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, यहाँ पे y का गुणा करेंगे तो यहाँ पे मिलेगा एक्स वाई, पहले वाले में x y del two z upon del x del y, और यहाँ पे मिलेगा y square del two z upon del y two is equal to y n minus one del z del y, ठीक है। इन दोनों को हमको जोड़ना है तो जोड़िए, के सामने है, कैसे जोड़ेंगे, तो जोड़ने के लिए आपके सामने साफ साफ दिख रहा है, ये इसका तो कोई टर्म है नहीं साथी, है ना, इसका साथी कोई है नहीं, तो इसके ये अकेले पड़ा रहेगा। देखिए इसके और इसके ये जो है दोनों साथी हैं यहाँ पे, यहाँ पे, तो एक और एक मिलके क्या हो जाएंगे, दो मिल जाएंगे, दो हो जाएंगे साथी, मतलब लाइक टर्म्स, समान समान पद हैं। और यहाँ पे y square is equal to del two z upon del y square. और इधर देखें तो n माइनस वन कॉमन है, तो n माइनस वन अगर कॉमन कर लें दोनों टर्म में तो पहले में क्या मिल जाएगा, x del z del x, और यहाँ पे मिल जाएगा y del z del y। अब ये क्या होगा, एन जेड के बराबर होगा, किसके बराबर होगा, एन जेड, क्योंकि यही तो है आयलर्स थ्योरम। तो एन जेड हो जाएगा यानी एन एन माइनस वन और इंटू जेड हो जाएगा। और यही हमको प्रूव करना है। देखिए लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पे टू था, देख लीजिए क्वेश्चन में फिर से, यही हमको प्रूव करना था, n n minus one into z.
ठीक है, तो ये वाला फाइनल वाला सवाल देखिए, फाइनल वाला सवाल करने के लिए दोनों तो आपको करना ही पड़ेगा। तो ये वाला सवाल कई बार पूछा हुआ है कि बोलता है क्वेश्चन में दे देता है कि अगर z जो है एक्स वाई का फलन है, समघाती फलन है n घात में, तो आप बताइए ये सिद्ध करके दिखाइए। इसको सिद्ध करने के लिए ये दोनों तो आपको सिद्ध करना ही पड़ेगा, मतलब निकालना ही पड़ेगा। ठीक है, तो आज के लिए इतना रहने देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.